स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY C TET point YouTube channel पे। इस वीडियो के माध्यम से आप आज जिस टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे वह टॉपिक है आपका निजीकरण, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसके बारे में जानना आपको बहुत ज़रूरी है। तो निजीकरण से जुड़े आप इस वीडियो के माध्यम में किन किन चीज़ों को सीखेंगे, तो सबसे पहले आप जानेंगे कि निजीकरण किसे कहते हैं, इसके बाद आप जानेंगे कि निजीकरण का अर्थ क्या है, साथ ही साथ आप निजीकरण की परिभाषा को भी जानेंगे और अंत में निजीकरण के क्या लाभ हैं, निजीकरण के कौन कौन से हानि हो सकते हैं, आप इसके बारे में भी अध्ययन करेंगे। तो बहुत ही कम समय में हम लोग बहुत ही अच्छे ढंग से निजीकरण को यहाँ पे समझने वाले हैं। तो वीडियो तक, वीडियो को अंत तक देखिएगा, आपको सारे चीज़ निजीकरण से जुड़े हुए आपको समझ में आ जाएगी आसानी से। तो चलिए हम लोग बात करते हैं निजीकरण के बारे में। तो निजीकरण जैसा कि आप सभी लोग बार बार सुन रहे होंगे आजकल कि निजीकरण हो जा रहा हो या जा रहा है, जैसे ट्रेन का निजीकरण किया जा रहा है, स्कूलों सबको निजीकरण किया जा रहा है, बहुत सारे जैसे कि हवाई जहाज़ वगैरह हर चीज़ का निजीकरण किया जा रहा है, मतलब सबको प्राइवेट कर दिया जा रहा है सरकार के द्वारा। ऐसा आप सब लोग बार बार सुन रहे हैं। आखिर ये निजीकरण होता क्या है? तो निजीकरण का मतलब आप समझिए कि निजी और करण, यानी कि ये दो शब्दों से मिलकर बना है। निजी का मतलब होता है कि व्यक्तिगत और करण का मतलब करना, यानी किसी भी चीज़ को व्यक्तिगत कर देना। जो आपका आज सरकारी है, सरकार के अंदर में, उसको आप किसी खास व्यक्ति के अंदर में कर दीजिएगा तो ये प्रक्रिया आपका निजीकरण कहलाता है। ठीक है, जैसे कि निजीकरण को समझने के लिए हम यहाँ पर बात करते हैं कि यहाँ पर तस्वीर देखते हैं, जो आज आपका गवर्नमेंट स्कूल है इसको अगर आप प्राइवेट स्कूल में तब्दील कर देंगे तो ये प्रक्रिया आपका निजीकरण कहलाएगा। क्यों? क्योंकि जो गवर्नमेंट स्कूल है उसका संचालन सरकार के दिशा निर्देश के द्वारा होता है, सरकार कर्मियों के द्वारा किया जाता है, लेकिन प्राइवेट स्कूल है इसका एक अलग हेड रहेगा, ठीक है, और वो अपने हिसाब से इसको यहाँ पे क्लियर करेगा। लेकिन अब सवाल ये आती है कि हम सारे गवर्नमेंट स्कूल को प्राइवेट स्कूल में बदल देंगे या फिर जितने रेलवे स्टेशन है सबको हम प्राइवेट कर देंगे, फिर इससे सरकार को क्या बेनिफिट होने वाले हैं? वो तो कोई व्यक्ति चलाएगा, कोई व्यक्ति उससे कमाएगा। लेकिन व्यक्ति और सरकार के बीच में कुछ ऐसे खास बॉन्ड बने होते हैं, शर्तें लागू रहती है कि आपको सालाना इतना परसेंट या फिर इतना इनकम या फिर सालाना हो या फिर पूरे पाँच वर्ष दस वर्ष जैसे भी हो उनके हिसाब से उसका एक बजट यहाँ पे तय रहता है कि आपको इतना सरकार को देनी है और इसके अलावा जो भी चीज़ आप इनकम करते हैं वो आपका होगा। ठीक है, तो ये चीज़ें होती है। इससे गवर्नमेंट को भी यहाँ पे पैसे मिल गई और साथ ही साथ जो व्यक्ति है प्राइवेट वो भी यहाँ से कमा के अपना जीवन यापन करता है। ठीक है, तो ये चीज़ें आपका निजीकरण कहलाती है। तो निजीकरण के बारे में चलिए हम लोग यहाँ पर समझने का प्रयास करते हैं। जैसे कि हम कह सकते हैं कि किसी भी क्षेत्र या फिर उद्योग का संचालन सरकारी कर्मी के हाथों से हटा करके निजी लोगों के हाथ में दे देना ही निजीकरण कहलाता है। यानी जो चीज़ आज सरकार के पास है उसका पूरा संचालन सरकार या फिर सरकार के व्यक्तियों के द्वारा किया जाता है, उसको हटा दिया जाना है और किसी निजी व्यक्ति के हाथ में दे देना है, किसी निजी कंपनी के हाथ में दे देना है और वही उसका संचालन करेगा। ये प्रक्रिया आपका निजीकरण कहलाता है। ठीक है, और निजीकरण कराने का बहुत सारे उद्देश्य भी होंगे, ऐसा तो नहीं कि निजीकरण हम ऐसे ही किसी चीज़ का करा देंगे अपना मन से। तो निजीकरण कराने का कुछ खास उद्देश्य होते हैं, जैसे कि किसी भी चीज़ का आप निजीकरण कराएंगे तो सबसे पहला उद्देश्य है कि उसके कार्य प्रणाली में सुधार लेना। सबसे पहला पॉइंट को आप यहाँ पे फोकस कीजिएगा। जैसे किसी भी सरकारी दफ्तर कार्यालय में आप जाएंगे तो वहाँ की स्थिति आप उससे परिचित भी होंगे कि आपको क्या है कि जो एक काम आज होनी है उसके लिए आपको चार दिन वहाँ पे भाग दौड़ करना पड़ता है, क्योंकि वहाँ पर जो लोग बैठे होते हैं, जो उस काम के लिए वहाँ पर सरकार के द्वारा नियुक्त किए गए लोग होते हैं, वो यही सोचते हैं कि मैं काम करूँ अथवा ना करूँ। अगर मान लीजिए उनके मंथली पच्चीस हज़ार का सैलरी मिल रहा है तो उनको क्या है कि एक ही मन में बैठा हुआ है कि हम काम करें अथवा ना करें, हमें पच्चीस हज़ार के पच्चीस हज़ार महीने में आ ही जाएगा। तो वो एक दिन में एक काम करे या फिर दस काम करे, इससे उसको मतलब नहीं है, वो करे या ना करे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है उसके लिए। लेकिन इससे जनता परेशान होते हैं, आम नागरिक को ये तकलीफ़ें मिलती है, उसको तो पैसा मिल जाता है। तो इसी चीज़ को देखते हुए क्या है कि सरकार इसको निजीकरण करने जा रहा है। तो इससे क्या होगी, कार्य प्रणाली में सुधार होंगे। क्यों? क्योंकि सपोज यहाँ पर थोड़ा सा समझिए, यहाँ पर इसके जैसे कि मान लीजिए उसको जो आ, सरकार को उससे कोई आ, संस्था को ले रहा है, जैसे मान लीजिए रेलवे स्टेशन को ही ले लिया, मान लीजिए कि उसको दिन का एक सौ रुपये सरकार को पे करना है, ठीक है, और मान लीजिए कि वो एक सौ से ज़्यादा करेगा तभी तो उसके पास बचेंगे ना। अगर एक सौ रुपये ही इनकम करेगा उस संस्था से तो सारे का सारा तो सरकार को ही दे देगा, तो उसके पास बचा क्या। इसीलिए वो सोचता है कि हम ज़्यादा इनकम करें ताकि इसमें से एक सौ अगर हम सरकार को दे भी दें, अगर पाँच सौ इनकम करता है तो उसको उसके पास चार सौ रुपये बचते हैं, ठीक है। तो इसीलिए जब निजीकरण किया जाएगा तो वहाँ पर जो कार्य करने वाले लोग रहेंगे वह चाहेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हम काम करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमें मुनाफा हो सके। तो इससे क्या होगा कि कार्य प्रणाली में सुधार होगा, पहली बात ये रहेगा इसका उद्देश्य। दूसरी ये है कि उत्पादन और उत्पादक, ये उत्पादन और उत्पादक, ठीक है, ये कह है कि क्षमता में वृद्धि लाया जाएगा। स्वाभाविक सी बात है कि वो लोग सोचेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा हमें क्या है कि इनकम होना चाहिए, इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा काम करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को वो इकट्ठा करने की कोशिश करेंगे, काम को करवाने का कोशिश करेंगे, जिससे क्या होगा कि देश के जीडीपी में वृद्धि आएंगे और सरकार को घाटे में जो उद्योग चल रही है उससे सरकार मुक्त हो जाएंगे, ठीक है। ये निजीकरण कराने का मेन उद्देश्य था कि सरकार को उसके पूरे व्यवस्था को सही करना है और जीडीपी का स्तर को बढ़ाना है। जो सरकारी कर्मी पैसे लेते हैं और उसके बनस्पत में कुछ देते नहीं हैं, बस उसको दूर करना है और निजीकरण का यही एक मेन उद्देश्य है। अगर वो चीज़ अगर ईमानदारी से दूर हो गया फिर सरकार के सारे जो सिस्टम है वो ऑटोमेटिक कार्यरत हो जाएंगे और एक सही लाइन पे आ जाएंगे, एकदम ऊंचे के ग्राफ में वो ऑटोमेटिक आ जाएंगे। तो निजीकरण करने का मेन और मेन एक ही उद्देश्य यही है, जो मैंने आपको चार पॉइंट में इसको क्लियर कर दिया बहुत ही अच्छे से। लेकिन निजीकरण होने से कुछ यहाँ पर नुकसान भी आ रही है आम जनता को। देखिए, निजीकरण आप किसी भी प्राइवेट चीज़ में जाइए, जैसे प्राइवेट स्कूल में आप जाइए तो वहाँ पर फी लगती ही नहीं है, छः से चौदह तक तो निःशुल्क है। अगर कभी-कभी मान लीजिए ऊपरी कक्षा में लगती भी है तो बहुत कम, ठीक है, ना के बराबर। अगर वही प्राइवेट स्कूल में जाइए, सरकारी की बात कर रहा था मैं ये, सॉरी, ये सरकारी में आपको फ़ी लगता नहीं है, ये चौदह से सॉरी छः से चौदह तक फ्री है। वही प्राइवेट में आप जाएंगे तो आपको भर भर के पैसा लिया जाएगा।
वहाँ पर फ़ी लिया जाएगा, ड्रेस चार पांच ड्रेस दे देंगे जो इस दिन ये पहन के आना है उसका अलग से लिया जाएगा, बुक का अलग से लिया जाएगा, ट्रांसपोर्ट चार्ज अलग लिया जाएगा, मतलब भर के आपको यहाँ पे पैसा लिया जाएगा। तो इससे क्या हो रहा है कि आप देख रहे हैं कि सरकारी और प्राइवेट के किसी भी चीज़ में जाएंगे तो सरकारी के बनस्पत आपको बहुत ज़्यादा पैसा वहाँ पे पे करना होता है। हॉस्पिटल की ही बात कर लेंगे, कहीं भी आप चले जाइए आपको ज़्यादा पैसा दिया जाना है। तो स्वाभाविक सी बात है कि जब सारे चीज़ को सरकारी से निजीकरण किया जाएगा तो वहाँ भी पैसा ज़्यादा दिया जाएगा और लोग ये सोचते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा हम पैसा कमाएं, क्योंकि उनके स्वहित की भावना उनमें ज़्यादा आ जाती है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम पैसा कमाएं। इससे क्या होगा कि आम लोग जो रहते हैं वो महंगाई का सामना करना पड़ता है। महंगाई बढ़ेगी तो जो गरीब लोग हैं उनको वहाँ पर दिक्कत होगी, अच्छे अस्पताल में वो इलाज नहीं कर पाएंगे, अच्छे स्कूल में बच्चों को वो पढ़ा नहीं पाएंगे। ऐसे तो मान लीजिए सरकारी में वो पढ़ा ही देते थे, लेकिन अगर सरकारी बंद हो जाए, उसका भी निजीकरण कर दिया जाए, तो जो एकदम निम्न परिवार के बच्चे रहेंगे वो वहाँ पे उस स्कूल में भी पढ़ने के लायक नहीं बचेंगे, क्योंकि उनकी आर्थिक स्थिति बहुत कमज़ोर होती है। तो निजीकरण कराने का कुछ हमारा हानि भी है, लाभ तो था लेकिन हमारा हानि भी है। इसीलिए दोनों चीज़ को आपको जानना जरूरी है कि निजीकरण से कौन-कौन से लाभ हो सकते हैं और क्या हानि हो सकते हैं और इसका क्या उद्देश्य करवाने का वो भी आपने जाना। तो I hope कि आपको ये जो टॉपिक था निजीकरण, छोटा सा टॉपिक था, इसको आप सबों ने बहुत ही अच्छे ढंग से समझ लिया होगा, मुझे उम्मीद है। अगर किसी प्रकार की समस्या आती है तो आप हमें कमेंट के माध्यम से बताएंगे, यह टॉपिक कैसा लगा ये भी चीज़ें आप हमें कमेंट के माध्यम से बताना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही था। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाले आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जब कभी भी इसी तरह के मैं यूजफुल, उपयोगी और महत्वपूर्ण वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। इस वीडियो में इतना ही था, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक ले देखते रहिए हमारे channel RKSTUDY CTET point को। धन्यवाद।